इस तरीके के सुंदर सुंदर दिए कांच के आपने मार्केट में देखे होंगे, पर इसे मैंने बनाया है दवाई के खाली बॉटल का यूज करके, है ना कमाल। और इससे भी सुंदर सुंदर दिए हम बना सकते हैं घर की पुरानी चीजों का यूज करके। तो ऐसे ही कुछ मैं अलग अलग तरीके के आपको दिए बनाना सिखाऊंगी जो कि बिल्कुल पाँच से दस मिनट में बनके तैयार हो जाते हैं और पांच रुपए सिर्फ हमारा खर्चा होता है। मतलब पांच रुपए में आप बहुत सारे दिए बना सकते हो और सालों साल इसका यूज कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीका है। वीडियो बहुत ही ज्यादा यूजफुल और इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो एंड तक जरूर देखिए। पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। और यहाँ पे देखिए हमें लेनी है मोमबत्ती, जो कि बिल्कुल पांच रुपए में मिल जाती है और हर घर में मिलने वाली चीज है। जैसे हम मोमबत्ती चलाते हैं तो उसका जो पिघल के पानी नीचे करता है ना, वो जमा हुआ अगर आपके पास है तो आप उसका भी यूज कर सकते हो। मतलब पिघली हुई जो मोम होती है ना, इधर उधर ऐसी पड़ी रहती है, तो उसका भी यूज हो जाएगा और आपको अलग से मोमबत्ती लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। मार्केट में बहुत सारे दिए मिलेंगे, पर हर किसी के वो बजट में नहीं होते क्योंकि महंगाई बहुत ज्यादा हो चुकी है। तो तो आप भी इस तरीके से कम बजट में दिए जरूर बनाइए। तो यहाँ पे देखिए कुछ हमारी घर की जो चीजें होती है ना पुरानी या फिर खत्म हुई बॉटल्स होती है, उसका यहाँ पे आप यूज कर सकते हो। इनमें से आपके पास जो भी चीजें आप यूज कर लीजिए या फिर इसके अलावा कुछ है तो भी आप यूज कर सकते हो, जैसे कि सिल्वर फॉइल, नील पेंट की खाली बोतल या फिर इस तरीके के ढक्कन या फिर दिया मिट्टी का भी ले सकते हो, या जैसे कलर के बॉटल होते हैं ना कांच की, वो अगर खत्म हुई है तो ट्रांसपेरेंट बहुत अच्छी लगती है तो उसका भी यूज हो जाएगा। और ये जो ढक्कन जो होते हैं ना प्लास्टिक के नहीं लेने हैं, जो लोहे के मजबूत होते हैं ना उस तरीके के हमें ढक्कन लेने हैं। तो इनमें से कोई भी चीज है तो आप ले लीजिए, या फिर कुछ अलग है आपके दिमाग में या फिर आपके घर में कुछ और चीजें हैं तो उसका भी यूज आप कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए पहले हम सिल्वर फॉइल का दिया कैसे बनाना है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन चार लेयर सिल्वर फॉइल के लिए है, थोड़ा सा ज्यादा अच्छे से क्वालिटी से बनाना है तो मैंने इसका दो तीन हिस्से इस तरीके से एक के ऊपर एक लगा के लिया है। चाहो तो आप एक ही सिल्वर फॉइल की लेयर ले सकते हो जिससे कि थोड़ा वो पतला बनेगा। तो यहाँ पे हमें कोई भी ऐसी डिब्बी लेनी है, जिस साइज का आपको दिया बनाना है उस साइज की डिब्बी लेके इस तरीके से दबाइए तो ये बिल्कुल इस शेप में आ जाएगा। छोटा बड़ा आप दिया यहाँ आराम से यहाँ पे बना सकते हो। देखिए शेप कितने अच्छे से निकल के बाहर आता है। इसके बाद देखिए कितना आपको इसमें ऊंचा रखना है या फिर छोटा रखना है उसके हिसाब से आप कट कर लीजिए, या फिर जैसे बड़ी बॉटल लोगे ना तो ये बड़ा भी बन जाएगा। इस तरीके के जो सिल्वर दिए हैं ना, आपको देख के पता लगा ही होगा कि मैं किस दिए की बात कर रही हूँ। मार्केट में बहुत सारे मिलते हैं पर बहुत महंगे होते हैं, पर आप इसे कुछ ही सेकंड में घर में बना सकते हो, वो भी सिल्वर फॉइल से। तो यहाँ पे मैंने फिलहाल दो दिए बनाए हैं जो कि बहुत ही अच्छे बने हैं। तो इसमें हम क्या डाल के दिए जलाने वाले वो भी सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो नेक्स्ट दिया हमें बनाना है इस तरीके के कांच के बॉटल का। यहाँ पे आप कोई भी कांच की बॉटल ले सकते हो, जैसे कि सॉस की बॉटल हो गई या फिर इसेंस की छोटी बॉटल आती वो भी ले सकते हो, या दवाई की तो हर घर में बॉटल होती है तो आप इसका भी यूज कर सकते हो। और आप ये वीडियो किस गाँव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कॉमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुंचा वो मुझे पता चल सके। यहाँ पे मैंने इसका स्टिकर हटा लिया है और इसका ढक्कन हमें अच्छे से लगा लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें एक धागा चाहिए, कोई भी ऐसा धागा लीजिए जो थोड़ा मोटा हो। और देखिए बॉटल के ये वाले हिस्से पे मैं धागे को इस तरीके से लपेट रही हूँ। चाहो तो आप बॉटल को किसी भी जगह से काट सकते हो, जैसे आप जिस शेप में आपको चाहिए या फिर जितना बड़ा छोटा इसका आपको डिज़ाइन चाहिए उसके हिसाब से आप इसे कट कर सकते हो। जहाँ पे भी आपको इसको कट लगाना है वहाँ पे आपको धागे को अच्छे से इस तरीके से लगा लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें लेना है नेल पेंट रिमूवर। मेरे पास फिलहाल ये वाइप्स थी नेल पेंट रिमूवर की, तो मैं इसी से ये धागा गीला कर रही हूँ। चाहो तो आप जो लिक्विड वाला होता है ना नेल पेंट रिमूवर वो भी ले सकते हो और इस तरीके से धागे के ऊपर डाल के धागे को गीला कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए हमें इसको जलाना है, मतलब जैसे आप इसको आग के पास लेके जाओगे ना ये आग पकड़ लेगा, क्योंकि इसमें हमने नेल पेंट रिमूवर का यूज किया है। नेल पेंट रिमूवर आग पकड़ने का काम करता है, तो ये इसको हमें अच्छे से जलाना है। जब तक ये धागा जो है ना अच्छे से थोड़ा जलता नहीं है तब तक जलाते रहिए। जैसे ये जलेगा और गर्म होगा तुरंत हमें पानी के अंदर इसे डालना है। पानी पूरा लेना है जिससे कि बॉटल अच्छे से अंदर डूब जाए। और ये देखिए इसका कमाल, बहुत ही आराम से ये बॉटल कट हो चुकी है। जहां से भी आपको कट लगाना है वहां पे बस धागा लगा के कर दीजिए तो बॉटल आराम से कट हो जाएगी। है ना कमाल का ट्रिक, जरूर ट्राई करें। और ये देखिए कितना क्यूट ये नीचे का हिस्सा निकल चुका है, पर ये अभी बहुत ज्यादा तेज है क्योंकि कांच है, कट हुआ है। तो बस इसे हमें जो शार्पनेस है ना कम करनी है। तो मैंने यहाँ पे सैंड पेपर लिया है, आप किसी भी चीज़ पे रगड़ के इसकी जो ऊपर वाली शार्पनेस है ना वो कम कर सकते हो, जिससे कि हाथों में लगने का डर नहीं रहेगा। बहुत सुंदर सुंदर जैसी बॉटल्स होती कांच की कुछ अलग अलग, उसका भी आप इस तरीके से यूज कर सकते हो। होम डेकोर की तरफ बहुत सुंदर लगेगा। उसके बाद देखिए अगर आपको इस तरीके के दिए नहीं बनाने तो आप सिंपल ये मिट्टी के दिए भी ला सकते हो, जिसका भी आप दिया बहुत ही आसानी से कुछ अलग वे में बना पाओगे। तो ये देखिए मैंने ये दिए रेडी कर लिए हैं और ये ढक्कन है ना बॉटल का, वो भी मैं दवाई के ढक्कन का भी यूज़ करने वाली हूँ। उसके बाद ये कलर बॉटल थी मेरे पास, ख़त्म हुई तो मैंने उसको धो के अच्छे से वॉश कर लिया है। तो ये कांच की छोटी सी बॉटल भी रेडी हो गई है। आप सोच रहे होंगे ये साँचे तो हमने बना लिए, मतलब दिए तो रेडी हो चुके हैं, पर दिए में बाती कैसे डालेंगे और अंदर का वो जो लिक्विड होता है वो कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए मोमबत्ती। मोमबत्ती देखिए एक मैंने ली है और एक हमें लेना है कोई भी बर्तन, और बर्तन के अंदर इस तरीके से आप तोड़ के डाल दीजिए। आप अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। प्लास्टिक बॉटल से हमने दिवाली के लिए लैंप बनाए हैं, अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो आप चैनल पे देख सकते हो। बहुत ही अच्छे अच्छे बिना खर्चे के हम लैंप बना सकते हैं घर की पुरानी चीजों का यूज करके। तो मैंने यहाँ पे मोमबत्ती को इस तरीके के तोड़ के डाला है और ये देखिए गैस पे हमें इसे रखना है। जैसे ही गैस पे रखोगे कुछ ही सेकंड में अच्छे से पिघलने लगता है। और अगर आपको सेंटेड वाली कैंडल जलानी या फिर सेंटेड वाले दिए लगाने हैं तो आप इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा कपूर, जिससे कि बैड स्मेल चली जाएगी, बहुत अच्छी खुशबू आएगी और कपूर घर में जलाने से एक पॉजिटिव एनर्जी भी बनी रहती है। बहुत कमाल की ट्रिक है, ज़रूर ट्राई करें। और साथ ही में देखिए अगर आपको कलरफुल दिए बनाने ना वो भी पॉसिबल है। तो यहाँ पे मैंने कुछ बत्तियां बना ली है, चाहो तो लंबी वाली बत्ती भी आप यूज़ कर सकते हो। तो देखिए पूरे दिए मैंने ले लिए हैं और बत्ती को हम अच्छे से अंदर रखेंगे। और अगर आप लंबी वाली बत्ती लेना चाहते हो ना उसको कैसे इसमें यूज़ करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। फिर भी कोई आपकी क्वेरीज क्वेश्चंस हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, जल्दी से मैं उसके आंसर दूंगी। तो देखिए इस तरीके की जो लंबी वाली बत्ती है ना, उसका अगर यूज़ करना है, कोई भी एक लकड़ी का छोटा सा ऐसा टुकड़ा ले लीजिए, जैसे कि आप यहाँ पे माचिस की तिल्ली भी यूज कर सकते हो, और इसे इस तरीके से बत्ती को लपेट के बिल्कुल सेंटर में रखना है, पर इसमें मोमबत्ती का पानी डालने के बाद। तो ये देखिए अच्छे से पिघल चुका है। तो अब हम इसको डालेंगे सारे हमारे दिए में। आप देखते रह जाओगे इतने सुंदर ये दिए बनते हैं और ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता, मतलब पाँच रुपए में आपके बहुत सारे दिए बन जाएंगे। और साथ ही में जैसे घर में कुछ हम बनाते हैं इस तरीके की चीज़ें और यूज़ करते हैं तो उसका मज़ा ही कुछ अलग होता है, खुशी कुछ अलग होती है। आप भी ज़रूर बनाइए, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। और अगर आपको कलर वाली कैंडल्स चाहिए तो यहाँ पे आपको क्या करना है, कोई भी जैसे वाटर कलर ले लीजिए या फिर जैसे कुमकुम हल्दी भी ले सकते हो। तो यहाँ पे देखिए दिए में मैंने कुमकुम थोड़ा सा डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। चाहो तो आप जैसे हम पिघलने के लिए मोम को रखा था उसी टाइम पे आप कलर डाल के पूरे अलग अलग कलर के दिए बना सकते हो, बहुत ही सुंदर लगेंगे। पर यहाँ पे फिलहाल मुझे कलर वाला दिया नहीं चाहिए तो थोड़ा सा मैंने इसमें कलर दे दिया है रेडिश, आप देख सकते हो। उसके बाद देखिए पूरी जो बत्तियां है ना अच्छे से आप देखोगे सेंटर में आई है कि नहीं, जिससे कि दिया और भी सुंदर लगे। और ये हमारे अलग अलग तरह के दिए बन के रेडी हो चुके हैं। यहाँ पे वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैंने थोड़े ही दिए बनाए हैं, चाहो तो आप और भी घर की कुछ चीजों का यूज करके दिए बना सकते हो, बहुत ही ज्यादा सुंदर लगेंगे। और आपको सबसे ज्यादा कौन सा दिया अच्छा लगा मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। पसंद आया हो तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। चलिए देखते हैं इसको जलाने के बाद ये कैसे लगेंगे और ये कैसे अच्छे से जलते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। जो कांच का दिया स्पेशली बनाया था ना, मुझे तो सबसे ज्यादा वो अच्छा लगा है। आपकी पसंद भी मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए कितने अच्छे से जल रहे हैं, बिल्कुल इसे देख के कोई भी नहीं कहेगा कि ये दिए हमने घर पे बनाए हैं। बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। सब आपको पूछेंगे कि ये दिए आपने कैसे बनाए। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.